Hello friends, Vishal's cooking में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ suji से बनने वाली बहुत ही टेस्टी एकदम सॉफ्ट और स्पंजी bread की रेसिपी। इस bread में हम बिल्कुल भी मैदा का इस्तेमाल नहीं करेंगे, प्योर suji की बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही टेस्टी और एकदम मैदा जैसी हमारी bread जो है वो बनकर तैयार होगी। तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो suji ki bread बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है दो कप suji. तो आप देख सकते हैं ये बारीक वाली suji है, यहाँ पे मैंने मोटी मोटी वाली suji नहीं ली है, तो आप भी मोटी वाली suji ना लें। तो बस देख सकते हैं। तो अब इस suji को हमें पीसना है। तो suji को पीसने के लिए यहाँ पे मैंने ग्राइंडर लिया है, तो इसके अंदर हम suji को डाल देंगे और अब इसका ढक्कन लगा के हम इसको लगभग एक मिनट तक पीस लेंगे। तो इसको मैंने पीस लिया है, जितना ये पीस चुका है। तो लगभग एक मिनट तक मैंने मिक्सी को चलाया था और आप देख सकते हैं ये इस तरह का पाउडर सा बन गया है। पर फिर भी अभी इसमें कुछ दाने हैं तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो हमारी bread अच्छी बनकर तैयार होगी। तो इस जो suji हमने पीसी है इसको हम डाल देंगे एक बाउल में। इसमें डाल दूंगा मैं एक टेबल स्पून चीनी, इसमें डालूंगा मैं थ्री फोर टी स्पून नमक, डेढ़ टी स्पून डालूंगा इंस्टेंट dry yeast. अब इन सभी को एक बार मैं अच्छे से कर लूँगा मिक्स। तो इन सभी को कर लिया है मैंने अच्छे से मिक्स। अब हल्का गुनगुना पानी का यूज़ करते हुए इसका मैं एकदम गीला सा आटा गूंथ कर तैयार कर लूँगा। तो गीला आटा हम क्यों गूँथेंगे, क्योंकि ये suji है और suji ज़्यादा पानी को एब्जॉर्ब करती है। तो जो हम पानी इसमें कम डालेंगे तो वो सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगी और वो सूख जाएगी। तो इसीलिए हमें इसको गीला सा इसका आटा गूँथ कर तैयार करना है। तो आके आपको पता चल जाएगा किस तरह का आटा हमें गूँथना है। तो आप देख सकते हैं आटा तो हमने इस तरह का गूँथ लिया है। तो आटे को हम इसी तरह थोड़े से इसमें छेद कर देंगे, यानी होल्स कर देंगे और इसमें थोड़ा सा लगभग दो टेबल स्पून के करीबन इसमें पानी डाल देंगे और इसको हम छोड़ देंगे लगभग दो मिनट के लिए। तो ये हमारी suji है वो फूल कर तैयार हो जाएगी। तो लगभग दो मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं suji हमारी अच्छे से फूल कर तैयार हो चुकी है। ये आटा आपने देखा था कि आटा बहुत गीला था, लेकिन अब आटा बहुत ही मतलब थोड़ा कम गीला हुआ है। तो अब इसको मैंने इस तरह फैला दिया है सरफेस के ऊपर और इसमें डाल दूंगा लगभग दो टेबल स्पून के करीब रिफाइंड ऑयल और रिफाइंड ऑयल के साथ इसको मैं इस तरह मसल मसल के चिकना कर लूँगा। तो दोस्तों इस डो को लगभग आपको पंद्रह से बीस मिनट तक गूँथते जाना है, क्योंकि ये suji है और suji सॉफ्ट होने में थोड़ा टाइम लेगी। तो इसीलिए हमें इसको लगभग पंद्रह मिनट तो गूँथना ही है। तो इसी तरह खींच खींच के इसको स्ट्रेच करते हुए हमें इसको गूँथते जाना है।
तो दोस्तों लगभग पंद्रह मिनट के लिए मैंने इसको अच्छे से गूँथ लिया है। लगभग इसमें सत्रह मिनट लग गए थे। तो इसको मैंने अच्छे से गूँथ लिया है। तो अब इसको मैं इस तरह पीछे की तरफ स्ट्रेच कर दूंगा और इस तरह इसको डो कर लूँगा, इस तरह डो में बना लूँगा। तो अब यहाँ पे मैंने ग्रीस किया हुआ बाउल लिया है, यानी रिफाइंड ऑयल से उसको ग्रीस कर लिया था और इस डो को हम इस तरह इसमें रख देंगे और इसके ऊपर भी डाल देंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। तो दोस्तों जब हम डो को इस तरह रखेंगे तो ऊपर है बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं होने चाहिए, तो एकदम ऊपर से एकदम यानी प्लेन होना चाहिए डो। तो अब इसको हम प्लेट से कवर कर देंगे और गर्म जगह पर रख देंगे लगभग एक घंटे के लिए। तो लगभग एक घंटे बाद हम इस तो यहाँ पे मैंने लिया एक bread वाला टिन, तो ये सबसे छोटा वाला टिन है। तो यहाँ पे मैंने छोटा bread बनाना है, तो इसको मैं रिफाइंड ऑयल से कर लूँगा अच्छे से ग्रीस। तो इसको मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है। तो हमारा bread टिन है वो रेडी हो चुका है। तो इसको हम साइड में रख देंगे। तो अब आप देख सकते हैं हमारा डो भी है वो अच्छे से फूल कर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना फूल गया है, दुगने से भी ज़्यादा हो गया है, यानी तीन गुना हो गया है। तो अब इसको डो को मैं बाहर निकाल लूँगा इसकी हवा निकाल के, और इस तरह आप देख सकते हैं इस तरह मैं इसको रेक्टेंगल शेप में कर लूँगा। इसको मैं इस तरह बेलना है, यानी हमें इसको रेक्टेंगल शेप में बेलना है, तो ज़्यादा हमें गूंथना नहीं है इसको। तो हाथों से भी हम इसको थोड़ा शेप देते जाएंगे, यानी इसका साइज़ है वो मैनेज करते जाएंगे। तो हमारा जो bread का टिन है उसी की साइज़ में हम इसको रोल करते जाएंगे, यानी इसको रोल करेंगे। तो अब एक बार मैं इस bread का डो है इसको मैं पलट दूंगा, क्योंकि नीचे की तरफ कुछ क्रैक्स हैं, आप देख सकते हैं इस तरह के। तो ये अंदर की तरफ दब जाएंगे इसको पलटने पर। तो इसको मैं हल्का सा बेल लूँगा। तो इसको मैंने अच्छे से बेल लिया है। अब मैं इसके एक किनारों को इस तरह पकड़ूंगा और इसको इस तरह रोल कर लूँगा। तो इसी तरह हमें इसको रोल करते जाना है, पूरा हमें इसको रोल कर देना है, आप देख सकते हैं इस तरह। तो अब इसके जो किनारे हैं इनको हम आपस में चिपका देंगे। आप देख सकते हैं इसी तरह हमें इस सभी किनारों को आपस में चिपका देना है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों इसको मैंने कर लिया है अच्छे से रोल। तो इसको रोल करने के बाद इसको हम रख देंगे केक टिन के अंदर, यानी जो bread का टिन है उसके अंदर, और इसको हम हाथों की सहायता से इस तरह दबा देंगे और यानी कि इसको चारों तरफ फैला देंगे। तो इसको हमने डो को चारों तरफ फैला दिया है bread टिन के अंदर। तो अब इसको हम रख देंगे कवर करके किसी कपड़े से लगभग आधा घंटे के लिए, और उसी गर्म जगह पर हमें इसको रखना है।
तो इसको मैंने लगभग आधा घंटे तक रख दिया था गर्म जगह पर। अब आप देख सकते हैं ये bread टिन से बाहर निकल आया है। तो हमारा यानी दुगने से भी ज़्यादा ये फूल चुका है फिर से। तो अब यहाँ पे इसको हम मिल्क वॉश करेंगे। मिल्क वॉश करने से क्या होता है, जब ये केक यानी जो bread है हमारा बेक होगा तो ये बहुत ही अच्छा इस पर कलर आएगा। तो चारों तरफ हमें इसके ऊपर मिल्क लगा देना है। तो इसके ऊपर मैंने मिल्क लगा दिया है। तो चलिए अब इसको बेक करते हैं। तो इसको बेक करने के लिए इसको हम ओवन के अंदर रख देंगे। तो ओवन को मैंने प्री हीट कर लिया था दो सौ बीस डिग्री पर और इसको हम बेक करेंगे पच्चीस मिनट के लिए दो सौ बीस डिग्री पर। तो लगभग पच्चीस मिनट बाद इस bread को हमने बाहर निकाल लिया। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है bread के ऊपर। तो अब इसके ऊपर मैं लगा दूंगा रिफाइंड ऑयल। आप चाहते हैं हमें बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो रिफाइंड ऑयल लगाने से या फिर बटर लगाने से हमारा bread है वो सॉफ्ट हो जाएगा ऊपर से। अभी आप देखेंगे कि ये बहुत हार्ड है। तो अब इसके ऊपर हम रख देंगे एक गीला सा कपड़ा, यानी कपड़े को हल्का सा गीला करके नीचे ओढ़ के इसको हम रख देंगे लगभग पंद्रह मिनट के लिए। तो पंद्रह मिनट बाद इस कपड़े को हम हटा लेंगे। तो bread हमारा बहुत ही सॉफ्ट हो चुका है। अब दबाने पर आपको पता ही चल रहा होगा। तो अब एक चक्कू हम लेंगे और चक्कू की सहायता से इसके चारों तरफ चला देंगे चक्कू को और इसके किनारों को हम अलग कर लेंगे। इससे क्या होगा, हमारा जो bread है बहुत ही आसानी से बाहर निकल आएगा। तो चक्कू को हमने चला लिया है। अब इस bread टिन को हम इस तरह पलट लेंगे और इस bread को हम निकाल लेंगे बाहर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितना स्पंजी और एकदम मज़ेदार सुंदर सा हमारा bread है वो बनके तैयार हुआ है। मैं आपको इसको प्रेस करके दिखा देता हूँ। तो प्रेस करने पर तो आपको पता ही चल रहा होगा bread बहुत ही सुंदर है। तो मैं आपको इसको कट करके दिखाता हूँ। तो इसको मैंने लगभग आधा घंटा के लिए ठंडा कर लिया था, उसके बाद मैं इसको कट कर रहा हूँ। तो अब पास से आप देख सकते हैं कितना जालीदार हमारा bread है वो बनके तैयार हुआ है। और आप इसकी जाली भी देख सकते हैं एकदम जालीदार। तो दबाने पर यह वापस अपनी जगह पर आ जा रहा है। बहुत ही टेस्टी हमारा bread है वो बनके तैयार हुआ है। तो इसकी स्लाइसेस आप देख सकते हैं कितनी आसानी से कट रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ।